हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि अगर आप भी यही इश्यू फेस करें, देख सकते हैं कि मेरा जो जियो का जो सेटअप बॉक्स है उसमें से मैंने रन कर रहा हूँ मैं सोनी लिव का जो एप्लीकेशन है। आप देख सकते हो कि जो बॉटम लाइन है वहाँ पे जो भी लिखा हुआ है वो मेरे को दिख नहीं रहा है। ओके, तो ये कहीं पे डिस्प्ले का जो अलाइनमेंट है वो हर बार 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 जियो में ये इश्यू है कि थोड़े टाइम के बाद वो ऑटोमेटिकली डिस्टर्ब हो जाता है और उसको करेक्ट करना पड़ता है बार बार, ठीक है। तो ये रिपीटेड इश्यू है और आपको इसका सेटिंग तकरीबन महीने में या फिर लेट से तीन चार महीने में एक बार करना पड़ेगा, जिसकी वजह से आप ये इशू फेस ना करें, ठीक है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा वो आज मैं बताने जाऊंगा, ठीक है। तो मैं सेटिंग में जाऊंगा और आपको बताता हूं अभी, ठीक है। तो अभी हम जियो के सेटअप बॉक्स में यहाँ पर पहुँच गए और हम जाने वाले हैं सेटिंग में। आप देख सको सेटिंग का आइकन ऊपर दिया गया हुआ है, ठीक है। उस आइकन को जहाँ पे उसके बाजू में वाईफाई है, यहाँ पे सेटिंग है, तो सेटिंग आइकन के ऊपर क्लिक करना है। आप सेटिंग आइकन पे क्लिक करोगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जिसमें आपको डिस्प्ले का जो ऑप्शन है, डिस्प्ले एंड ऑडियो सेटिंग में जाना है, ठीक है। डिस्प्ले एंड ऑडियो सेटिंग में आप जाओगे तो आपको ऑप्शन मिलेगा ऑप्टिमाइज स्क्रीन साइज, ठीक है। तो यही ऑप्शन है जो आपको चूज़ करना है, ठीक है। तो मैं उसके अंदर जाऊंगा और आपको दिखाई दे रहा है कि वो दिखा रहा है कि आप देखो जो ब्लैक कलर का जो एरिया है, so that is screen visibility के लिए है, तो आपको वो पूरा के पूरा अपने स्क्रीन की तरफ uh, करना है। तो जैसे मैं बोल रहा है कि प्रेस अप, ठीक है, वो it is saying press up, okay. So next पे क्लिक करूँगा मैं और अभी क्या बोल रहा है प्रेस अप, ठीक है। तो प्रेस अप कर रहा हूँ, जैसे ही मैं अप कर रहा हूँ वो ब्लैक स्क्रीन है वो वहाँ पर टच हो रहा है, ठीक है। उसके बाद मैं फिर से नेक्स्ट करूँगा, नेक्स्ट करने पे वो बोल रहा है प्रेस डाउन, तो आपका जो नीचे का अलाइनमेंट है वो अभी हम सेट करेंगे कि वो स्क्रीन के साथ स्क्रीन के साथ पूरा के पूरा मैच हो जाए। तो अभी मैं डाउन बटन जो कि जो जियो के रिमोट में दिया गया उसको मैं क्लिक कर रहा हूँ। देखिए जैसे मैं डाउन बटन प्रेस कर रहा हूँ वो ब्लैक स्क्रीन का जो पोर्शन है वो इंक्रीज़ हो रहा है, तो मैं उसका उसको पूरे का पूरा टच करूँगा नीचे तक, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा ऑलमोस्ट टच हो गया, ये मेरा पूरा के पूरा टच हो गया, ठीक है। जैसे ही प्रेस हो गया उसके बाद नेक्स्ट ओके आइकन जो ओके का बटन है उसको मैं प्रेस करूँगा नेक्स्ट के लिए, और मैंने बोल रहा है अभी वो बोल रहा है प्रेस राइट, राइट। तो अभी मेरे को क्लिक राइट करना है, राइट साइड का जो स्क्रीन के अलाइनमेंट के लिए। तो अभी मैं राइट क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है। तो राइट साइड का स्क्रीन है वो इंक्रीज़ हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे पूरा के पूरा वो इंक्रीज़ होके मैं पूरा के पूरा उसको सेट कर दूंगा। तो ये पूरा सेट हो चुका है। अभी अभी नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा तो वो बोल रहा है प्रेस लेफ्ट, तो अभी मैं प्रेस लेफ्ट करके उसको भी पूरा की पूरा अलाइनमेंट में सेट कर दूंगा। तो मेरा के पूरा के पूरा जो स्क्रीन है वो बराबर से सेट हो जाएगा। तो ऑलमोस्ट हो चुका है अभी और ये मेरा पूरा की पूरा अलाइनमेंट फिनिश हो। अभी वो बोल रहा है कि यू आर डन. अभी आपने सब की सब जो भी चारों के चारों स्टेप जो करने थे वो हमने कर लिए हैं। उसके बाद ओके जैसे प्रेस करूँगा फिनिश हो जाएगा वो। तो मैंने ओके, और वो बोल रहा है अप्लाई करना चाहते हो तो हम यस अप्लाई करेंगे उसको। और जैसे ही अप्लाई हो जाएगा आपका जो स्क्रीन का जो प्रॉपर जो सेटिंग है वो सेट हो जाएगा और बराबर से आपको जो भी रिजोल्यूशन है, मीन्स आपका जो स्क्रीन जो जैसे ही दिखना चाहिए वैसे ही दिखेगा जैसे एक्सपेक्टेड है, ठीक है। तो ये आपको सेटिंग तकरीबन चार पाँच महीने में एक बार आप, मेरे बोलूँगा कि जब को आप थोड़ा डिस्टर्ब हो जाता है थोड़े थोड़े टाइम के बाद, तो आपको लग रहा है कि वो डिस्टर्ब हुआ है तो आप डेफिनेटली इसको कर लीजिए, तो कुछ भी दिक्कत नहीं होगी इससे, ठीक है ना। तो एक बार हम जाते हैं, देखते हैं कि सब अलाइनमेंट बराबर हो चुका है या नहीं हो चुका है। तो एक बार फिर से तारक मेहता का उल्टा चश्मा में हम जाएंगे और यहाँ पर ऑलमोस्ट बराबर दिख रहा है, ठीक है। कोई भी एपिसोड जाके हम सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर वो नहीं आ रहा है क्योंकि मेरा सब्सक्रिप्शन नहीं है, लेकिन वो आपको अभी बराबर दिखाई देगा। You will not face that problem which we face, right, which you have seen previously. तो ये आराम से आपको सेटिंग कर कर सकते हो ये। अगर आप इसमें कुछ दिक्कत आ रही है तो आप कमेंट करिए, मैं आंसर करूँगा उसको, ठीक है ना। तो thanks for watching this video and have a good day and see you again with a new video. Till then, good bye, bye bye.